नमस्ते दोस्तों, आज Katha Kathan की श्रृंखला में सुनिए सुप्रसिद्ध लेखिका पवित्रा अग्रवाल जी की लिखी हुई कहानी शौक अपने अपने। तो शुरू करें कहानी शौक अपने अपने। वीणा के दोनों बच्चे संदीप और सीमा सुबह से ही बहुत खुश थे क्योंकि आज उनके पापा शानू को ऑफिस से वेतन मिलना था। एक सप्ताह पहले से उन सबने मिलकर आज के दिन दीपावली की खरीदारी करने का प्रोग्राम बना रखा था। बच्चे शाम के चार बजे से ही तैयार होकर बैठ गए थे। आज उनको नई ड्रेस, फुलझड़ी, पटाखे आदि मिलने वाले थे। वे खुश खुश कल्पना में डूबे थे। संदीप को ब्लू जीन्स और टी शर्ट चाहिए थी। सीमा कह रही थी, मैं तो इस बार सुंदर सा लहंगा ब्लाउज लूँगी, साथ में सुंदर सी चप्पलें भी। पाँच बजने के बाद तो वो बार बार खिड़की से बाहर झांक आते थे। हर आहट उन्हें लगता था कि पापा हैं, किंतु पापा को ना पाकर निराश हो जाते थे। फिर मम्मी को परेशान करने लगते, मम्मी कब आएंगे पापा, अभी तक क्यों नहीं आए, रात होने वाली है, किसी फ्रेंड के साथ ताश खेलने बैठ गए होंगे। मन ही मन वीणा भी झुंझला रही थी, किंतु बच्चों के समक्ष संतुलित दिखने का प्रयास करते हुए बोली, हो सकता है उन्हें कोई ज़रूरी काम याद आ गया हो, अभी आते ही होंगे। बार बार प्रश्न पूछकर मुझे मत सताओ, शॉपिंग आज नहीं तो कल कर लेंगे, दीपावली में तो अभी तीन चार दिन बाकी हैं। रात के दस बज गए थे, किंतु शानू का कहीं पता नहीं था। बच्चों को खिला पिलाकर उसने सुला दिया था। मन में अनेक बुरे विचार आने लगे थे। उन्हें ताश खेलने का शौक अवश्य है, किंतु इतने गैर जिम्मेदार वो नहीं हैं। क्या हुआ होगा, कहाँ पता करूं? अक्सर वो कपूर के घर ही खेलने जाते हैं, लेकिन उनके यहाँ फ़ोन नहीं है, वरना कहीं से फ़ोन करके पता कर लेती। तभी कॉल बेल की आवाज़ सुनकर उसने खिड़की से बाहर देखा तो शानू के ऑफिस का साथी प्रकाश खड़ा था। दोनों ऑफिस साथी आते जाते हैं। वो भी ताश का शौकीन है। शानू जब भी ताश खेलने रुकता है वो भी शानू के साथ ही होता है। प्रकाश को अकेले देखकर वो घबरा गई थी। जल्दी से दरवाज़ा खोलकर वीणा ने पूछा था, प्रकाश भाई शानू कहाँ रह गए? क्या बात है, जल्दी बोलो ना। अरे आप परेशान मत हो भाभी, चिंता की कोई बात नहीं है, शानू अभी थोड़ी देर में आता ही होगा। असल में आज कपूर का बर्थडे था, वो चाय के लिए अपने घर ले गया था। वहाँ कपूर के चार पांच मित्र और आए हुए थे। आजकल कपूर साहब की पत्नी गुस्सा होकर अपने पीहर गई हुई हैं। कपूर साहब पक्के खिलाड़ी हैं, उनके यहाँ ये ताश खेलने का जमघट लगा ही रहता है। उन्हें कपूर साहब का हर समय खेलना पसंद नहीं। घर में पत्नी ना हो तो सबको और आज़ादी मिल जाती है। बस उन्हीं के आग्रह पर सब खेलने बैठ गए। मैं चाय के साथ खाने के लिए समोसे मिठाई लेने बाजार गया हुआ था। पीछे से पुलिस ने छापा मार दिया और जुआ खेलने के इल्ज़ाम में सबको थाने ले गई। मैं अभी वहीं से आ रहा हूँ। खा पी के सब छोड़ देंगे। फिर आज तो सबकी जेब में वेतन भी है। मैं वहाँ ना होने की वजह से बच गया। आप परेशान हो रही होंगी, यही सोचकर पहले आपके पास आया हूँ, अब अपने घर जाऊँगा।
वीणा सकते में आ गई। ताश का एक खेल उन्हें पुलिस स्टेशन तक ले गया था। उसने प्रकाश से कहा, भाई, इस घटना की चर्चा को अपने तक ही सीमित रखो तो ठीक रहेगा। इधर उधर से यदि बच्चों ने पिता के थाने जाने की बात सुन ली तो उन पर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा। इस तरह की बातों से बच्चों की नज़र में पापा का मान कम होता ही है। अरे आप बेफिक्र रहें भाभी, ऐसा ही होगा। प्रकाश ये कहकर चले गए थे। शानू के ताश खेलने का ये शौक पुराना है। दीपावली के दिन उनके परिवार के सब सदस्य मिलकर प्रथा या परंपरा के तौर पर एक दिन तीन पत्ती खेलते थे। किशोरावस्था के शानू को इसमें मजा आने लगा था। धीरे धीरे करके ये उनका शौक बन गया। अब भी हर छुट्टी के दिन वो तीन चार घंटों के लिए ताश खेलने अपने दोस्तों के घर चले जाते हैं। हर सप्ताह में दो तीन दिन घर देर से आते हैं। दीपावली के दिनों में तो आठ दस दिन पहले से ही उनका खेल शुरू हो जाता है। कई बार उन्होंने ताश की महफिल अपने घर जमाने की पेशकश की, किंतु वीणा ने इसे उचित नहीं समझा। बच्चों में अच्छे या बुरे संस्कार तो बचपन से ही पड़ते हैं। वीणा के कई बार प्रयास के बाद भी शानू खेलना नहीं छोड़ पाया। हर बार बस यही कहता था, हम रुपयों से नहीं पैसों से, यानी कि बहुत कम धनराशि से खेलते हैं। यदि मुझे पान या सिगरेट का भी शौक होता तो इससे कहीं ज़्यादा धन उसमें खर्च हो जाता। तुम जानती हो, मुझे बस एक ही तो शौक है ये ताश खेलने का। इससे मेरी दिन भर की थकान मिट जाती है। मेरे इस शौक पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास मत करो। फिर मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ। अपने परिवार के प्रति ज़िम्मेदारी का एहसास मुझे हमेशा रहता है। शादी के इन बारह वर्षों में मैंने तुम लोगों को कोई तकलीफ होने दी है? मेरा ये शौक पूरी तरह से मेरे नियंत्रण में है। दीपावली के दिन तो बहुत से हिंदू परिवारों में इसे प्रथा या शगुन के तौर पर खेला जाता है। इतना बुरा नहीं है ये शौक। वीणा को किसी कीमत पर भी घर में अशांति पसंद नहीं थी। फिर उनका ये शौक अभी समस्या नहीं बना था। उसने जाने अनजाने अपने पति के साथ सामंजस्य स्थापित कर लिया था, पर उन्हें घर में खेलने की अनुमति नहीं दी थी। कॉल बेल की आवाज़ से उसके विचारों का तांता टूट गया था। शानू ही थे, थके हुए व उदास लग रहे थे। उसने अनजान बनते हुए पूछा, आज तो आप बच्चों को दीपावली की शॉपिंग कराने वाले थे, वो आपका इंतज़ार करते रो धो के सो भी गए। आज आप कहाँ रह गए थे? नज़रें चुराते हुए वो बोले, आज बड़ी गड़बड़ हो गई, किसी ने पॉकेट काट ली, पूरे महीने की सैलरी चली गई, पुलिस स्टेशन रिपोर्ट लिखाने चला गया था। घूरते हुए वीणा ने पूछा, जेब कट गई या सब कमाई जुए में हार गए? ये क्या कह रही हो तुम, यहाँ कोई आया था क्या? मुझे सब मालूम है, ये भी कि तुम पुलिस स्टेशन से ही आ रहे हो।
तुम्हें क्या मालूम है ये तुम जानो, किंतु तुम्हारा ये आरोप सौ प्रतिशत गलत है कि मैं अपनी पूरी सैलरी जुए में हार आया हूँ। सच तो ये है कि आज तो मैं खेल भी नहीं रहा था, खेलने वालों के साथ बैठा जरूर था। कपूर ने अपनी बर्थडे की छोटी सी चाय पार्टी के लिए रोक लिया था। प्रकाश उसी पार्टी के लिए मिठाई नमकीन लेने बाजार गया हुआ था। तभी पता नहीं कहाँ से अचानक पुलिस आ गई। कुछ लोगों का अनुमान है कि हो ना हो ये पुलिस कपूर की पत्नी ने कपूर को सबक सिखाने के लिए भिजवाई थी। वजह कोई भी हो, साले पुलिस वालों ने हम सबकी पॉकेट खाली करवा ली और आगे न खेलने की चेतावनी देकर छोड़ दिया। मुझे माफ़ कर दो वीणा, जो शौक संकटों में डाल दे उसे शौक नहीं कहा जा सकता। तुम्हारी व बच्चों की कसम खा के कहता हूँ, ताश को अब हाथ भी नहीं लगाऊंगा। सोच लो, निभा सकोगे ये कसम? जो कह रहा हूँ वो करके दिखाऊंगा। सुबह बच्चे सोकर उठे तो पापा से कुछ रूठे हुए थे। पापा, अब हम आपसे कभी बात नहीं करेंगे। कल आप तो हमें शॉपिंग पर ले जाने वाले थे, लगता है कहीं ताश खेलने बैठ गए थे। बच्चों, आपको हमारा ताश खेलना पसंद नहीं है? बिल्कुल पसंद नहीं है। ताश खेलने की वजह से आप घर देर से आते हैं और हमारे साथ नहीं खेल पाते। ठीक है बच्चों, आज से पापा का ताश खेलना बंद। अब तो नाराज़ नहीं हो? लेकिन हमारी दीपावली की शॉपिंग कब होगी? वीणा ने बीच में हस्तक्षेप करते हुए कहा। बच्चों, कल किसी ने पापा की जेब काट ली, सब रुपए चले गए। पापा कह रहे हैं किसी दोस्त से कुछ रुपए उधार मांग कर तुम लोगों की फरमाइश पूरी कर देंगे। क्या पापा को किसी से उधार मांगना चाहिए? नहीं मम्मी, उधार मांगना अच्छी बात नहीं है। फिर कुछ सोचते हुए संदीप बोला, मम्मी दीपावली पे एकदम नए कपड़े पहने ही जाएं, ये ज़रूरी है क्या? नहीं, नए कपड़े पहनना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। इस बार मैं व तुम्हारे पापा अपने लिए नए कपड़े नहीं बनवाएंगे। हाँ, तुम लोगों की फरमाइश पूरी की जाएगी। तुम दोनों को कपड़े भी दिलवाए जाएंगे और पटाखे भी। भोली सी सूरत बनाए सीमा ने कहा, लेकिन मम्मी पापा के पास रुपए तो हैं नहीं, क्यों ना हम दोनों अपनी गुल्लक तोड़कर पैसे निकाल लें। गुड आइडिया, ये की ना अकलमंदी की बात, मुझे तो गुल्लक का ध्यान ही नहीं आया मम्मी। संदीप चहका। बच्चों, तुम्हें गुल्लक तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें नहीं मालूम तुम्हारी मम्मी के पास भी एक गुल्लक है। बचपन से मेरा भी एक शौक़ था सिलाई कढ़ाई का। कभी कभी घर बैठे खाली समय में पड़ोसियों की सिलाई कढ़ाई का काम कर देती हूँ तो कुछ आमदनी हो जाती है। कुछ पैसे घर खर्च में से बचाती हूँ। सब पैसे सामने की बैंक में जमा कर रखे हैं। आज बैंक से रुपए निकाल कर शॉपिंग करने चलेंगे। बच्चे खुशी से चहक उठे थे। शानू प्यार भरी नज़रों से वीणा को निहार रहा था और सोच रहा था, एक शौक़ मेरा था, एक वीणा का है, किंतु दोनों में कितना अंतर है। अभी आप सुन रहे थे पवित्रा अग्रवाल जी की लिखी हुई एक छोटी सी लेकिन सुंदर सी कहानी, शौक़ अपने अपने। आशा करती हूँ कहानी आपको ठीक लगी होगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।